Hello everyone, welcome back. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे फ्लैग्स एंड रिसाइजिंग के बारे में। तो चलो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक इमेज को प्रिंट करता हूँ एंड उसके बाद फ्लैग्स में जो भी हमारे पास बाय डिफ़ॉल्ट और जो वैल्यू हम लोग यूज करते हैं उसको हम लोग समझेंगे। सो, सबसे पहले मैं इंपोर्ट करता हूँ OpenCV को। So import C V two, import C V two. उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, एक इमेज को रीड करते हैं। सो इमेज को रीड करने के लिए मैं डिफाइन करता हूँ image equal to C V two dot I M read function का मैं यूज करता हूँ एंड उसके बाद जो भी इमेज को रीड करना है मुझे उसको मैं डिफाइन करता हूँ। So file name, file name equal to जो हमारे इमेज का नाम है, सो कौन सा इमेज मैं ले रहा हूँ, मैं ले रहा हूँ अभी insta image. So insta dot P N G, insta dot P N G मैं ले रहा हूँ। उसके बाद मैं क्या करूँगा, ये हम लोग यहाँ पे रीड कर रहे हैं इमेज को। अब मैं शो फंक्शन को डिफाइन करता हूँ इमेज को शो करने के लिए। सो इसके लिए हमारे पास फंक्शन होता है C V two dot I M show function and जो भी आपको नाम देना है अपने इमेज का वो आप डिफाइन कर सकते हो। सो माई पिक्चर मैं डिफाइन करता हूँ, माई पिक्चर, एंड उसके बाद हम लोग इमेज को डिफाइन करेंगे। कौन सा इमेज, जो इमेज को हम लोग शो करना चाहते हैं और प्रिंट करना चाहते हैं। सो उसको मैं डिफाइन करता हूँ। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, वेट की को डिफाइन करेंगे, कितना टाइम तक हम लोग इमेज को देखना चाहते हैं। सो सी वी टू डॉट हमारे पास क्या होता है, वेट की होता है। सो वेट की, और मैं अभी जीरो डिफाइन करता हूँ। सो वेट की के, के क्या होगा हमारे पास, के जो होगा कैपिटल होगा, वेट की। एंड उसके बाद हम लोग क्या डिफाइन करेंगे, destroy all. So C V two dot क्या होता है हमारे पास, डिस्ट्रॉय ऑल विंडो फंक्शन होता है इसमें, राइट। सो उसको मैं डिफाइन करता हूँ destroy all window function and उसके बाद हम लोग रन करते हैं इसको। अभी देखो जो हमारे पास जो आउटपुट है, ओके, सो हमारे पास क्या आ रहा है, I am read missing argument file name. Okay, so file name क्या है हमारे पास, फाइल नेम हम लोग डिफाइन कर रहे हैं इंस्टा इमेज। सो क्या है हमारे पास इमेज का नाम, I N S T A, I N S T A file name. Okay, so file name run करता हूँ मैं इसको फिर से। अभी देखो जो हमारे पास आउटपुट जो है वो आउटपुट आ रहा है हमारे पास यहाँ पे, ठीक है, इंस्टा इमेज आ गया। मैं इसको अब क्या करता हूँ, इसको डिस्ट्रॉय कर देता हूँ, कोई भी कीबोर्ड का बटन प्रेस करता हूँ, डिस्ट्रॉय हो चुका है। अब हम लोग फ्लैग समझते हैं कि फ्लैग होता क्या है। सो फ्लैग्स हम लोग डिफाइन करते हैं, फ्लैग्स इक्वल टू, अभी क्या होता है flags, by default, by default flag जो होता है क्या होता है, नन होता है, बाय डिफॉल्ट फ्लैग नन होता है। इसके अलावा हमारे पास मोस्टली हम लोग थ्री वैल्यू यूज करते हैं। फर्स्ट जो वैल्यू हम लोग यूज करते हैं जीरो, सेकेंड जो वैल्यू हम लोग यूज करते हैं वन, और जो थर्ड वैल्यू हम लोग यूज करते हैं वो होता है माइनस वन, माइनस वन। अब हम लोग चलते हैं थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन पे, समझते हैं कि ये वैल्यू जो है क्या करता है। सो आते हैं डॉक्यूमेंटेशन पे। सो ये हमारे पास कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन है। इसमें हमारे पास क्या फर्स्ट जो है यहाँ पे आप देख सकते हो C V dot I M read unchange, अनचेंज क्या होता है, जो इमेज जो आपका जिस फॉर्मेट में है उसी फॉर्मेट में आपको इमेज शो होगा। क्या है हमारे पास यहाँ पे, if set return the load image as in with the alpha channel, otherwise it get cropped, ignore exist the orientation. So क्या होता है यहाँ पे, जब भी हम लोग माइनस वन सेट करते हो तो यहाँ पे फ्लैग क्या कर सकते हो आप, या तो माइनस वन सेट कर सकते हो या फिर हमारे पास जो फंक्शन होता है I am read underscore unchange, तो आप कोई भी यहाँ पे फंक्शन डिफाइन कर सकते हो। अभी मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले मैं जीरो डिफाइन करता हूँ। जीरो क्या होता है, जीरो होता है ग्रे स्केल इमेज। अगर आपको चाहिए कि आपका जो भी ओरिजिनल इमेज है, आप अपने ओरिजिनल इमेज को ग्रे स्केल इमेज में चेंज करना चाहते हो, उसके लिए आप क्या डिफाइन करोगे, फ्लैग्स इक्वल टू जीरो। मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास जो आउटपुट है वो सेम आउटपुट आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इस इमेज को चेंज कर देता हूँ। क्या है हमारे पास इमेज का नाम, जो सेकेंड इमेज है इमेज डॉट जे पी जी है। So image dot J P G, J P G run करता हूँ मैं इसको। अभी अभी सबसे पहले फ्लैग को हटा देता हूँ यहाँ पे। क्यों, सबसे पहले हमें ओरिजिनल इमेज चाहिए। सो ओरिजिनल इमेज के लिए ये हमारे पास ओरिजिनल इमेज आ चुका है। ड्रॉप करता हूँ इसको। अब मैं फ्लैग यहाँ पे डिफाइन करता हूँ, flag equal to zero define करता हूँ। जीरो क्या होता है, जीरो होता है ग्रे स्केल इमेज। रन करता हूँ इसको। अभी देखो हमारा जो इमेज है ग्रे स्केल आ रहा है। प्रीवियस इमेज ग्रे स्केल क्यों नहीं हो, हो रहा था, बिकॉज हमारा ओरिजिनल इमेज जो है वही ग्रे स्केल के फॉर्मेट में है। ये जो हमारा इमेज है ये ग्रे स्केल के फॉर्मेट में था, इसीलिए हमारे पास जब भी हम लोग जीरो सेट कर रहे थे फ्लैग का वैल्यू, ये हमारे पास ग्रे स्केल के फॉर्मेट में नहीं आ रहा था। ठीक है, अब हमारे पास क्लियरली यहाँ पे पता चल गया आपको कि फ्लैग डिफाइन करने से क्या होता है, फ्लैग इक्वल टू जीरो जो होता है वो ग्रे स्केल इमेज को रिप्रेजेंट करता है। अपार्ट फ्रॉम द जीरो अगर आपको डिफाइन करना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट हम लोग I am read, तो यहाँ पे मैं फ्लैग जीरो की जगह क्या कर सकता हूँ, C V two dot I M read underscore grey scale, इस फंक्शन को भी हम लोग यूज कर सकते हैं। रन करता हूँ मैं फिर से। अभी देखो सेम आउटपुट आ रहा है हमारे पास। तो हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो आप flags equal to zero define करो या फिर C V two dot I M read underscore grey scale call करो। सो मैं क्या करता हूँ, इसको मैं कंप्लीट कोड को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, इसको अभी के लिए यहाँ पे हटा देता हूँ इस चीज़ को कंप्लीट। क्यों? क्योंकि ये हमारे पास ओरिजिनल इमेज है। इसको क्या करता हूँ, सी वी टू मैं यहाँ पे कमेंट मेंशन कर देता हूँ, बाय डिफॉल्ट नन होता है। सो यहाँ पे मैं कमेंट मेंशन कर देता हूँ for grey scale image we can assign zero और C V two dot I M read. ठीक है, तो इससे हमें ग्रे स्केल के फॉर्मेट में हमारा इमेज आ जाएगा। अब मैं इसको कॉपी करता हूँ और इसको जो है एक नया टैब लेता हूँ, इसमें पेस्ट करता हूँ। अगर हम लोग लेट से कि यहाँ पे हम लोग डिफाइन करते हैं वन, वन का क्या मतलब होता है? वन का मतलब होता है ओरिजिनल कलर्ड इमेज। चलते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या है हमारे पास, जो थर्ड वैल्यू है I am read colour, it set always convert the image into the three B G R. ठीक है, बी जी आर फॉर्मेट में जो है हमारे पास इमेज को कन्वर्ट कर देता है, कलर्ड इमेज हमारे पास आता है, red blue green R G B और आप बोल सकते हो बी जी आर. ठीक है, सो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे वन अभी असाइन करता हूँ, रन करता हूँ इसको। अभी देखो हमारा जो इमेज है कलर्ड इमेज आ रहा है, कलर्ड इमेज आ रहा है। इसको मैं डिस्ट्रॉय करता हूँ फिर से, और इसके जगह पे वन की जगह पे मैं चेंज कर देता हूँ क्या, I am read underscore coloured. So इसको मैं यहाँ पे फ्लैग क्या करता हूँ, C V two dot I am read underscore coloured, run करता हूँ फिर से, हमारे पास कलर्ड इमेज आ रहा है। ठीक है, तो या तो आप यहाँ पे for, for coloured image we can assign one और we can assign I am read underscore colour, आप कुछ भी डिफाइन कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। सो फर्स्ट हम लोगों ने सीखा ग्रे स्केल इमेज हम लोग कैसे प्रिंट करेंगे, आरजीबी कलर्ड इमेज हम लोग कैसे प्रिंट करेंगे अगर हमें रिक्वायरमेंट है तो। थर्ड अब हम लोग समझते हैं अनचेंज्ड ओरिजिनल इमेज हम लोग कैसे असाइन करेंगे। सो ओरिजिनल इमेज के लिए हमें क्या करना होता है, जो हम लोग यहाँ पे वन डिफाइन कर रहे थे इसको हम लोग कर देंगे क्या, माइनस वन, माइनस वन कर देंगे हम लोग। ठीक है, अब मैं इसको रन करता हूँ यहाँ पे। अभी देखो हमारे पास जो ये इमेज है ये ओरिजिनल इमेज है। फर्स्ट क्या था हमारे पास, जीरो असाइन कर रहे थे grey scale image, one assign करेंगे फ्लैग का वैल्यू, वहां पे हमारे पास क्या होगा, कलर्ड इमेज आएगा आरजीबी के फॉर्मेट में। थर्ड जब भी हम लोग माइनस वन डिफाइन करेंगे इट मीन्स ओरिजिनल इमेज आएगा, अनचेंज्ड इमेज। चलो इसका थोड़ा सा डिफिनेशन देख लेते हैं। तो ये क्या है हमारे पास, I am read unchanged, it set the return loaded the image with the alpha channel, otherwise it will get cropped. So ये हमारे पास आप माइनस वन की जगह पे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे C V two dot I am read underscore unchange define कर सकते हो। फिर से मैं रन करता हूँ, ये देखो हमारे पास ओरिजिनल इमेज आ गया है। सो माइनस वन या तो अगर आपको अनचेंज्ड फॉर अनचेंज इमेज और we can say the original image, original image we can assign minus one और we can assign I am read underscore unchange. ठीक है, तो मेनली हम लोग थ्री चीज यूज कर सकते हैं। फर्स्ट जो होता है हमारे पास माइनस वन, सेकेंड वन और थर्ड जो होता है जीरो होता है। Grey scale, coloured image and original image, depends on your requirement, आप यूज कर सकते हो थ्री वैल्यू को। अपार्ट फ्रॉम दिस हमारे पास मल्टीपल वैल्यू होता है, जैसे कि आप देख सकते हो any depth, any colour, load, so reduced grey scale. So आपको जो भी चाहिए, जो भी रिक्वायरमेंट है आपके प्रोजेक्ट का, आप यहाँ से यूज कर सकते हो। मैं एक और आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे कौन सा है हमारे पास। सो इसको मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ कंप्लीट कोड को यहाँ पे, और इस चीज़ को मैं यहाँ से पेस्ट कर लेता हूँ। सो क्या है हमारे पास, I am read reduced grey scale. So इसको मैं यहाँ से इसको अब रन करता हूँ यहाँ से। अभी देखो हमारे पास जो इमेज है वो रिड्यूस हो चुका है, साइज जो है रिड्यूस हो चुका है हमारे इमेज का, और ग्रे स्केल के फॉर्मेट में है। क्या है हमारे पास इसका डिफिनेशन? सो डिफिनेशन है हमारे पास it's if set always convert the image to the signal channel grey scale image and image size reduce one by two. अगर हमारे पास हंड्रेड इमेज का साइज है तो वो रिड्यूस कर देगा बाई टू, it means fifty के साइज में, ठीक है। तो ये हमारे पास मल्टीपल जो है वे है, डिपेंड्स ऑन योर रिक्वायरमेंट। जो है कोई भी लाइक जो कलर का और जो इन्यूमरेटर होता है हमारे पास सी वी टू में, OpenCV में आप यूज कर सकते हो, like zero one minus one. Apart from this और भी हमारे पास यहाँ पे फंक्शन है, तो डिपेंड्स ऑन आप अपना रिक्वायरमेंट आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग फ्लैग डिफाइन करते हैं OpenCV में, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं नेक्स्ट किस चीज़ पे, रिसाइजिंग पे। इमेज को रिसाइज कैसे करेंगे। ओरिजिनल जो इमेज होता है हमारे पास डिफरेंट हाइट एंड विड्थ होता है, बट हमारे पास अगर लेट्स से कि आपका मैनेजर और आपका फ्रेंड या फिर आपका रिक्वायरमेंट है प्रोजेक्ट का कि आप उस इमेज को, जो इमेज आप यूज करना चाहते हो उसको आप रिसाइज करो, तो उसके लिए कैसे करोगे रिसाइजिंग? सो उसके लिए भी हमारे पास फंक्शन होता है। सो अब हम लोग उसको ज़रा समझ लेते हैं कि कैसे हम लोग किसी भी इमेज को रिसाइज करेंगे। सो उसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को हाइट एंड विड्थ सेट करना पड़ेगा। सो मैं क्या करता हूँ, कंप्लीट जो है इस कोड को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इस कोड को यहाँ पे कॉपी करता हूँ एंड अभी के लिए जो है यहाँ पे फ्लैग मैं क्या कर देता हूँ, फ्लैग वन सेट कर देता हूँ, इसको रिमूव कर देता हूँ सो that कि आप कंफ्यूज ना करो, ठीक है। हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे इमेज रिसाइजिंग, इमेज रिसाइजिंग कर रहे हैं, ठीक है। सो हम लोग क्या कर रहे हैं, इमेज को रीड कर रहे हैं, जो भी हमारे पास इमेज है, फर्स्ट इमेज, ठीक है। अब हम लोगों को जब भी इमेज को रिसाइज करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें विड्थ एंड हाइट इमेज का डिफाइन करना पड़ेगा। सो चलो विड्थ एंड हाइट हम लोग डिफाइन करते हैं। So width equal to, let's say कि मैं अभी जो है अपने इमेज का अगर मैं इसका क्या करूं, इसका अगर शेप मैं प्रिंट करूं यहाँ पे, सो इसका अगर मैं शेप यहाँ पे प्रिंट करूं, so print print image dot shape run करता हूं इसको। सो अभी हमारे पास ये शेप आ रहा है, ठीक है। क्या है हमारे पास यहाँ पे शेप जो है six sixty seven and one thousand हमारे पास हाइट एंड विड्थ आ रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, अभी विड्थ जो है मैं सेट कर देता हूँ three hundred, width three hundred set करता हूँ। हाइट के लिए हाइट मैं सेट कर देता हूँ कितना, फाइव हंड्रेड, ठीक है। दो चीज़ मैं ऐड कर रहा हूँ, width and height. Apart from this हमें क्या करना पड़ेगा, जो हम लोग यहाँ पे इमेज को कॉल कर रहे हैं, ठीक है। सो इमेज को हम लोग यहाँ पे तो प्रिंट कर रहे हैं, बट इससे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को एक और वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा। सो मैं वेरिएबल डिफाइन करता हूँ इमेज टू इक्वल टू, ये हमारे पास ओरिजिनल इमेज है और ये यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, रिसाइज करने वाले हैं इमेज को।
सो सी वी टू डॉट हमारे पास ओपन सी वी में एक फंक्शन होता है रीसाइज। सो हम लोग रीसाइज को कॉल करेंगे। सो रीसाइज, क्या हम लोग रिसाइज करने वाले हैं, हम लोग कौन सा इमेज रिसाइज करने वाले हैं, जो ओरिजिनल इमेज है हमारा। सो ओरिजिनल इमेज को हम लोग रिसाइज करने वाले हैं। सो रिसाइज इमेज, उसके बाद हम लोग क्या डिफाइन करेंगे इसमें, डायमेंशन साइज डिफाइन करेंगे। सो डी साइज होता है हमारे पास, डायमेंशन साइज इक्वल टू, हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे डायमेंशन मैं डिफाइन कर देता हूँ। So dimension equal to, dimension में क्या कॉल करेंगे हम लोग, अपना हाइट को एंड विड्थ को। सो मैं इसको कॉपी करता हूँ, width comma height, width and height को हम लोग कॉपी कर रहे हैं और इस डायमेंशन को मैं यहाँ पे डिफाइन कर दूंगा, डायमेंशन को यहाँ पे मैं डिफाइन कर दूंगा, ठीक है। सो हमारा हाइट एंड विड्थ सेट हो चुका है, कितना हाइट एंड कितना विड्थ चाहिए, 300 विड्थ चाहिए मुझे इमेज का, एंड हाइट कितना चाहिए, 500 हाइट चाहिए। अब मैं क्या करता हूँ, इसको प्रिंट करता हूँ यहाँ पे, print image two dot shape, और एक बार यहाँ भी हम लोग शेप प्रिंट कर लेते हैं। So print image dot shape. So दो बार हम लोग क्या कर रहे हैं, पहले ओरिजिनल इमेज का, ओरिजिनल इमेज का मैं शेप प्रिंट कर रहा हूँ, और जो रिसाइज कर रहा हूँ उस इमेज का मैं क्या कर रहा हूँ, उसका शेप प्रिंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इसको रन करता हूँ। अभी देखो हमारे पास जो आउटपुट आ रहा है ये ओरिजिनल इमेज का आ रहा है, इसको मैं थोड़ा सा डिस्ट्रॉय कर देता हूँ। अभी देखो यहाँ पे रिसाइजिंग जो हम लोग किए हैं, क्या आ रहा है हाइट हमारे पास, हाइट जो है 500 है, हाइट यहाँ पे हम लोग 500 सेट किए थे। विड्थ क्या है हमारे पास 300, विड्थ हम लोग 300 सेट किए थे। ओरिजिनल इमेज का क्या है हमारे पास हाइट, सो 1333, विड्थ क्या है इसका हमारे पास, सो 2000 विड्थ है हमारे पास, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपको किसी भी इमेज का जो है हाइट विड्थ रिसाइज करना है तो आप डिफाइन कर सकते हो उसका height width and dimension define करके आप डायरेक्टली प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। ये तो हो गया, हम, हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग हाइट एंड विड्थ डिफाइन कर रहे हैं। बट लेट्स से कि अगर आपका फ्रेंड या फिर आपका टीचर या फिर आपका मैनेजर अगर आपको बोलता है या फिर आपके प्रोजेक्ट में रिक्वायरमेंट है कि ठीक है 20% और द 30% हाइट या फिर विड्थ रिड्यूस करना है, तो क्या करोगे आप इस केस में कैलकुलेट करने जाओगे? नहीं, कैलकुलेट हम लोग नहीं करेंगे। इस केस में हम लोग क्या करेंगे, मैं सेम कोड को फिर से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करूँगा और इस चीज़ को अभी के लिए मैं क्या कर देता हूँ, कमेंट कर देता हूँ। विड्थ को, हाइट को एंड डायमेंशन को, तीन चीज़ को मैं क्या किया हूँ अभी के लिए कमेंट किया हूँ। अब यहाँ पे क्या करता हूँ, अभी हम लोग यहाँ पे डायमेंशन साइज डिफाइन किए थे। सो डायमेंशन साइज में हम लोग क्या करेंगे, डायमेंशन साइज में हम लोग डिफाइन कर देते हैं जीरो कॉमा जीरो, जो भी हमारे पास इमेज का डायमेंशन है हाइट एंड विड्थ। उसके बाद हम लोग, हमारे पास फंक्शन होता है एफ एक्स and F Y. F X and F Y हमारे पास फंक्शन होता है। जितना आप रिड्यूस करना चाहते हो और रिसाइज करना चाहते हो वो चीज़ आप इजीली कर सकते हो यहाँ पे। सो लेट्स से कि एफ एक्स का वैल्यू मैं क्या करता हूँ, टेन परसेंट करता हूँ, सो जीरो पॉइंट वन, और एफ वाई का जो वैल्यू करता हूँ मैं क्या करता हूँ, zero point two, twenty percent करता हूँ, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, ये हम लोग यहाँ पे डिफाइन कर दिए एफ एक्स का value zero point one and F Y का वैल्यू जीरो पॉइंट टू। अब एफ एक्स क्या है यहाँ पे, एफ एक्स क्या है हमारे पास यहाँ पे, एफ एक्स जो है, F X means width and F Y means क्या है हमारे पास, एफ वाई मीन्स हाइट, ठीक है। एफ एक्स विड्थ है हमारे पास, एफ वाई हाइट है हमारे पास। रन करता हूं मैं इसको अब, अभी देखो ओरिजिनल इमेज आ रहा है हमारे पास। क्यों? क्योंकि हम लोग ओरिजिनल इमेज को प्रिंट कर रहे हैं। बट जब भी हम लोग शेप चेक करेंगे, देखो हमारे पास जो शेप है ये रिड्यूस हो चुका है, शेप जो है हमारा रिड्यूस हो चुका है 227 एंड 200। पहले क्या था, पहले हम लोग डिफाइन कर रहे थे जो भी हमें हाइट एंड विड्थ चाहिए, बट यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पे रिड्यूस कर रहे हैं। जो भी आपका मैनेजर बोला और आपके प्रोजेक्ट में रिक्वायरमेंट है 20% रिड्यूस करने का, 30%, 10%, 5%, जो भी आपका रिक्वायरमेंट है हाइट एंड विड्थ रिड्यूस करने का, आप इजीली यहाँ पे हाइट एंड विड्थ को असाइन करके रिड्यूस कर सकते हो। लेट्स से अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे चेंज कर देता हूँ, चेंज कर देता हूँ इसको 0.2 को 2 से मैं चेंज कर देता हूँ, फिर से मैं रन करता हूँ इसको। अभी देखो ओरिजिनल आउटपुट आ रहा है, रिड्यूस करता हूँ, अभी देखो हमारे पास जो है ये चेंज हो चुका है हमारे पास हाइट। क्यों? क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग एफ वाई क्या है हमारे पास, हाइट है, हाइट को हम लोग दुगना, लाइक जो भी हमारे पास one three, one thousand three hundred thirty three into अगर मैं 2 करूँ तो कितना हो रहा है हमारे पास 1333 को मल्टीप्लाई करूँ 2 से तो कितना हो रहा है हमारे पास टू ट्रिपल सिक्स हो रहा है, टू ट्रिपल सिक्स हो रहा है, राइट। तो हम लोग इमेज को मल्टीप्लाई कर रहे हैं 2 से। अगर आप इसको फिर से अगर 2 से 3 कर दोगे, ठीक, ठीक है, और मैं इसको रन करता हूँ, ये फिर से 3 टाइम्स मल्टीप्लाई हो जाएगा किसमें, 1333 हाइट में। रन करता हूँ मैं, फिर से प्रेस करता हूँ, डिस्ट्रॉय करता हूँ, अभी देखो हमारे पास ये मल्टीप्लाई हो गया 3 टाइम्स ओरिजिनल इमेज का हाइट से, ठीक है। तो बेस्ड अपॉन योर रिक्वायरमेंट आप क्या कर सकते हो, हाइट एंड विड्थ यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो एंड बेस्ड अपॉन डैट आप इजीली अपने इमेज को रिसाइज कर सकते हो। Okay, so yes guys, this is all about flag and resizing in OpenCV. Make sure you can like the video, subscribe the channel and share with your friends. Thank you.